कि धारा 370 हटाने के वक्त जो वादे किये गए थे उसकी दिसा में क्या किया मैं तो जरूर इसका जवाब दूगा मुझे मौका दी दे आपने जवाब देने का मगर भाई 17 मैने होए धारा 370 हटे हुए अब हमसे हिसाब माग रहे हो 70 साल आपने क्या करा इसका हिसाब लेकर आये हो क्या क्या किया सत्तर साल और अगर सत्तर साथ धंग से चलाजे तो हमसे हिसाब मागने का समय ही नहां था मानने अद्यक्जी उनको भी मालूम है कि धारा 370 हटने के बाद अभी तो वहाँ पर प्रसाशन स्थीति को समाल रहा था इतने में कोविड लग गया है एक साल लगबग लगबग सब कुछ बंद रहा है और हमसे हिसाब माग रहे हैं मुझे कोई आपति नहीं मैं हिसाब देता हूँ याना पाई का हिसाब देता हूँ एक एक काम का हिसाब देता हूँ एक एक बात का हिसाब देता हूँ मुझे उसमें कोई आपता है प्रांतु मैं इतना कहना चाहता हूं मान्याद दग्जी जिनको पीडियो तक सासन करने का मुखा दिया वो जरा अपने गिरेबान में जहांक कर देखे कि हम हिसाब मांगने के लायक है या नहीं है मान्याद जग्जी दारा 370 को हटाने का मसला कोट में है मसूदी साब हाई कोट के जज रहे हैं सुन्ने के लिए नहीं बैठे हैं मगर मुझे रेकोर्ड तो क्लियर करना ही पड़ेगा उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट में मामला लंबित है मनिस्तिवारी जी ने भी कहा वो भी चले गए आगया अच्छा हो लंबित है मानने अध्यक्जी उनको कोट का प्रोसीजर मालूम है और ये मामला कोट में लंबी बहस हुआ और बाद में पांच जजों की बेंच को सुप्रत किया गया है अगर इतनी अनकॉंसिट्रेशनालिटी इसमें दिखाई पड़ती है तो सर्वोच अदालत को पूरा अधिकार था कानून पर रोक लगाने का और वो रोक लगा दीती विचारा धिन रखा है जब सर्वोच अदालत पूछेगी तब हम जरूर जाएंगे जवाब देंगे और सर्वोच अदालत नेने करेगी मगर कहीं पर भी एक आनूनी स्थिती नहीं है कि इसका अमल नहीं हो सकता इसके कारण जमू और कस्मिर का पूरा विकास को हम रोक कर बैच जाएं वहाँ पर डेवलप्मेंट के कामों को हम रोक कर बैच जाएं और मुझे कह रहे हैं मान्य सदस्य स्वीतिवारी जी कि हम जाएं और सुप्रीम कौट को अरजी दे कि इसको जल्दी सुनवाई करूं मान्य अध्यक्जी मैं उनको कहना चाहता हूं कि हम तो इसलिए हमने हटाया मगर आप तो सुप्रीम कौट के सामने ही नहीं हो भई ना हा ना बीच का रास्ता लेकर चल रहे हो और दोनों और बोल रहे हो यह तो आप भी कर सकते थे सुप्रीम कौट में जाकर कि वह जल्दी सुनवाई करो यह भी आपको मालूम है कि सुप्रीम होगी इसकी वर्चुल सुनवाई संभव नहीं है यह आपको भी मालूम है इसलिए सुनवाई नहीं हो इसका एक बड़े हिस्से का सुनवाई हो चुका है पांच जज का बैंज भी बन चुका है और जैसे ही सुप्रीम कौट वर्चुल सुनवाई के मोड से पुन फिर से ए इस सदन के अंदर दिये जाते हैं, मन्य अद्धक जी सदस्य टी सुमतिव और काफी सारे सदस्यों ने कहा कि ये बिल लाने का मतलब ही है कि अब जम्मु कस्मिर को स्टेट हुड नहीं मिलेगा, भै बिल को पाइलोट तो मैं कर रहा हूं, लेकर मैं आया हूं, मन्सा मैंने बश्ट कही है, कहीं पर भी नहीं लिखा है कि स्टेट हुड इससे नहीं मिलेगा, आप कहां से ढ्रॉख करती हैं, अपकी मन की आसंकाओं को जम्मु कस्मिर की जनता पर क्यूं थोपरे हो, मैंने इसी सदन में कहा है और फिर से कहता हूं, कि इस मिल का जम्मु कस्मिर के वे तूप यागाई